नमस्कार, मैं हूं Praveen Gautam. दोस्तों, आज पलटी मारने का ऑफिशियल ऐलान करते हुए jayant chaudhary ने ऐसी बात बोली जो दिखाता है कि हमारे देश में मुद्दों का कोई महत्व नहीं है, व्यक्ति पूजा ही सर्वोपरि है और पब्लिक को मूर्ख मान लिया गया है। jayant chaudhary से जब पत्रकारों ने सवाल पूछा कि अब chaudharycharansingh को bharat ratna PM Modi ने दे दिया है तो क्या आप BJP के साथ जाएंगे, तो jayant chaudhary इस सवाल के जवाब पर देखिए क्या कहते हैं। कहते हैं कि देखिए, कोई कसर रहती है क्या, आज मैं किस मुंह से इनकार करूं। तो jayant chaudhary ये बात BJP के लिए बोलते हैं कि अब मैं किस मुंह से इनकार करूं, PM Modi ने इतना बड़ा सम्मान तो दे दिया है। तो क्या jayant chaudhary के लिए व्यक्ति पूजा ही सब कुछ है? क्या bharat ratna सम्मान ही मुद्दों से बड़ा हो गया है? जिन मुद्दों को लेकर chaudharycharansingh ने लंबे समय तक संघर्ष किया, क्या jayant chaudhary उन मुद्दों को भूल गए? क्या bharat ratna के मिलने से jayant chaudhary जिन मुद्दों को लेकर लड़ाई लड़ रहे थे वो सारे मुद्दे सुलझ गए हैं? jayant chaudhary जिक्र किया करते थे कि अग्निपथ योजना ने जो हमारे समाज के युवा हैं, जो किसान कौम के युवा हैं, उनका जीवन बर्बाद कर दिया है। किसान कौम के लड़के ही जवान बनकर आर्मी में देश की सेवा करते हैं, आज वो सड़क पर संघर्ष कर रहे हैं और jayant chaudhary कहते हैं कि सब कुछ तो दे दिया है, अब मैं किस मुंह से इनकार करूं। कल को यही युवा जब jayant chaudhary के पास आएंगे कि हमारी समस्या का समाधान करिए, अग्निपथ योजना को समाप्त कराइए, आर्मी में पहले की तरह भर्ती का प्रावधान कराइए, तो क्या jayant chaudhary उनको यह जवाब देंगे कि देखिए chaudharycharansingh को भारत सम्मान तो मिल गया, bharat ratna सम्मान तो मिल गया, अब आप अपने मुद्दे को भूल जाइए। किसान जो एमएसपी को लेकर आंदोलन की तैयारी कर रहे हैं, क्या jayant chaudhary उनको बोलेंगे कि एमएसपी वगैरह भूल जाइए, chaudharycharansingh को PM Modi ने bharat ratna सम्मान तो दे दिया है, अब मैं किस मुंह से PM Modi से और कुछ मांगू? jayant chaudhary जी, उसी मुंह से इनकार किया जा सकता है, उसी मुंह से मुद्दों पर लड़ाई लड़ी जा सकती है जिस मुंह से आप कहा करते थे कि मैं चवन्नी थोड़े हूं जो पलट जाऊंगा।
मैं कोई चवन्नी हूं जो ऐसे करके जो है पलट जाऊंगा।
जब चवन्नी वाले बयान को लेकर jayant chaudhary से आज सवाल पूछा गया तो देखिए उन्होंने क्या जवाब दिया।
मैं अपनी एक भी ट्वीट डिलीट नहीं करूंगा। जिस समय पे मेरी भावना होती है उस अनुरूप परिस्थितियों के अनुरूप अपनी बात रखता हूँ। और मैं कहता हूँ राजनीति में जो विपक्ष बात कहता है उसे भूल जाना चाहिए, जो सरकार बात रखती है उसे याद रखना चाहिए।
लेकिन राजनीति में jayant chaudhary वाकई चवन्नी साबित हुए और उनके चवन्नी की तरह पलटने को लेकर कुछ पत्रकार क्या कहते हैं जरा सुना जाए। वरिष्ठ पत्रकार दीपक शर्मा इसे लेकर कहते हैं कि कर्पूरी ठाकुर को bharat ratna देकर नीतीश कुमार के लिए रास्ता खोला गया और chaudharycharansingh को bharat ratna देकर jayant chaudhary के लिए NDA में आने का रास्ता बनाया गया है। इस महान देश के महानतम सम्मान के साथ ये कैसी राजनीतिक सौदेबाजी है, समय आने पर इतिहास मूल्यांकन करेगा। इसके अलावा इतिहासकार अशोक कुमार पांडे क्या कहते हैं, chaudharycharansingh को bharat ratna लेकिन एमएसपी की गारंटी नहीं, स्वामीनाथन साहब को bharat ratna लेकिन स्वामीनाथन कमेटी की रिपोर्ट पर चुप्पी, नरसिम्हा राव को bharat ratna लेकिन उनके आदर्श गांधी नेहरू पर कीचड़, कमाल है। तो यहां पर पत्रकार से लेकर इतिहासकार आरोप लगा रहे हैं कि bharat ratna के नाम पर राजनीति की जा रही है, चुनावी सौदेबाजी की जा रही है। jayant chaudhary के लिए ग्राउंड तैयार किया गया, पहले नीतीश कुमार के लिए ग्राउंड तैयार किया गया कर्पूरी ठाकुर को bharat ratna देकर, उसके बाद Chaudhary Charan Singh को Bharat Ratna देकर अब jayant chaudhary के लिए रास्ता आसान किया गया है, वरना प्रेस कॉन्फ्रेंस में आने में jayant chaudhary को शर्म आती जब पत्रकार सवाल करते कि आप तो कहते थे कि मैं पलटूंगा नहीं, अब आखिरकार आप कैसे पलट गए। तो अब बहाना मिल गया है jayant chaudhary को, मुद्दे जाए भाड़ में। jayant chaudhary ने मान लिया है कि bharat ratna ही सब कुछ है, मुद्दों की कोई बात नहीं है, प्रतीक की राजनीति ही jayant chaudhary जैसे नेताओं के लिए सब कुछ हो गई है, या यूं कहिए कि बहाना मिल गया है। Bharat ratna के अराजनीतिक इस्तेमाल को लेकर कांग्रेस ने भी बड़ा आरोप लगाया है। कांग्रेस के नेता शक्ति सिंह गोहिल इसको लेकर क्या कहते हैं, जरा सुनिए।
सिर्फ दस साल में याद नहीं आया आपको। कर्पूरी ठाकुर साहब बड़े सम्मानीय नाम, ये Chaudhary Charan Singh जी किसान नेता बड़ा सम्मानीय नाम, हमारे लिए नरसिम्हा राव जी हमारे देश के प्रधानमंत्री कांग्रेस पार्टी के रहे, पर उन नामों का वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए यूज करना ये ठीक नहीं है। और एक और गाली देना, एक और, आ, मत बैंक की वोट बैंक की पॉलिटिक्स आती है, तब ये करना ठीक है।
तो यहां पर कांग्रेस आरोप लगा रही है कि वोट बैंक पॉलिटिक्स के लिए Bharat ratna का इस्तेमाल किया जा रहा है। अगर PM Modi वाकई इन महान हस्तियों का सम्मान करते हैं तो 10 साल तक इनको यह सम्मान क्यों नहीं दिया? अब जब नियम यह है कि एक साल में 3 लोगों को ही मिल सकता है तो 5 का ऐलान PM Modi कर चुके हैं। चलो, सम्मान देने में कोई बुराई नहीं है, इन सब महान हस्तियों का देश और समाज के लिए बड़ा योगदान है। लेकिन सवाल यह भी उठता है कि क्या मोदी सरकार उनके बताए रास्ते पर भी चलती है? आप jayant chaudhary के इस बयान को लेकर क्या सोचते हैं कि मैं किस मुंह से BJP को इनकार करूं? ऐसी राजनीतिक कलाकारी पर आप क्या सोचते हैं? कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। अगर आप हमारी पत्रकारिता को पसंद करते हैं तो thanks के ऑप्शन का इस्तेमाल करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। नमस्कार।